हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। मैं किरण और स्वागत है आपका मेरे channel moms and My Kitchen में। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे पुलाव कुकर में, जो कि बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। 30 मिनट में ये बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं और इसकी क्विक रेसिपी देख लेते हैं। सबसे पहले हम गैस ऑन कर कुकर गर्म करने रखेंगे। अब इसमें ऑयल और घी डालेंगे। चार टेबल स्पून ऑयल है और दो टेबल स्पून देसी घी। घी से बहुत अच्छा टेस्ट आता है पुलाव में। ऑयल और घी गर्म हो गया है, फ्लेम लो रखेंगे और इसमें खड़े मसाले डालेंगे। दो तेज पत्ता, दो दालचीनी का टुकड़ा, एक इंच का, दो बड़ी इलायची, आठ लौंग, आठ काली मिर्च, एक चक्रफूल, हाफ टी स्पून जीरा। एक मिनट इन्हें भुनने के बाद एक मीडियम साइज़ का प्याज डालेंगे, जिसे मैंने लंबे में बारीक कट कर ली हूँ। इसे हल्का ब्राउन होते तक भुनेंगे। फिर इसमें एक मीडियम साइज़ के प्याज का पेस्ट और दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इसे गोल्डन ब्राउन होते तक भुनेंगे। मसाला अच्छे से भुना गया है। अब इसमें चावल डालेंगे, जिसे मैंने आधा घंटा पहले सोक करी थी। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। अब गरम किया हुआ इसमें पानी डालेंगे। दो गिलास चावल है तो साढ़े तीन गिलास पानी डालेंगे। इसे फिर चम्मच से अच्छे से चला लेंगे। हाफ टेबल स्पून गरम मसाला पाउडर डालेंगे। एक नींबू का रस डालेंगे। इससे पुलाव का टेस्ट बहुत और चावल ज़्यादा वाइट और खिले खिले बनते हैं। सबको अच्छे से मिक्स करके प्रेशर कुकर का लिड लगा दीजिए और एक सीटी आने तक इसे कुक कीजिए। गैस का फ्लेम हाई रखेंगे। पुलाव बनकर तैयार है। कुकर ठंडा भी हो गया है। अब मैं आपको लिड ओपन करके दिखाती हूँ पुलाव कैसा बना है और इसमें हम फूड कलर भी ऐड करेंगे। पुलाव से तेज पत्ता अलग कर देंगे और चम्मच से पुलाव में ऐसे क्रॉस कर फूड कलर ऐड करेंगे। दो पिंच ऑरेंज कलर है, जिसे मैं दो तीन चम्मच दूध में मिक्स करी हूँ। पुलाव को पाँच से दस मिनट ऐसे ढककर रख देंगे। अब पुलाव को चम्मच से अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे फूड कलर अच्छे से मिक्स हो जाए और सभी चावल में इसका रंग आ जाए। देखिए कलर अच्छे से मिक्स हो गया है। चलिए पुलाव को सर्व करते हैं। मैंने पुलाव को पूड़ी और पालक पनीर के साथ सर्व किया है। रेसिपी आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं ऐसे ही अगली रेसिपी में, तब तक के लिए टेक केयर।